Good morning all of you. कल की क्लास के अंदर हम लोगों ने देखा था कि किस तरीके से हमने असंतृप्त वसा को हमने किसमें कन्वर्ट, संतृप्त वसा से हमने क्या बनाया था, असंतृप्त वसीय अम्लों का निर्माण किया था। तो असंतृप्त वसीय अम्लों के अंदर हम लोगों ने क्या देखा था कि हम लोगों ने ये पोर्शन बनाया था कि हमारे पास डबल बॉन्ड हो या फिर ट्रिपल बॉन्ड हो। तो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड के थ्रू हमने बनाया था। उससे पहले की क्लास के अंदर हम लोगों ने संतृप्त वसीय अम्लों का हमने निर्माण किया था। तो संतृप्त वसीय अम्लों के दौरान हम लोगों ने देखा था कि किस तरीके से हमने डबल बॉन्ड को ऑक्सीकरण और हाइड्रोजनीकरण की प्रोसेस के थ्रू हमने कन्वर्ट किया था। आज की क्लास के अंदर हम लोग देखेंगे कि असंतृप्त फैटी अम्लों का यानी वसीय अम्लों का निर्माण होने के बाद में हमें एक प्रोसेस मिलती है कीटोसिस। मतलब कि जब हमारे शरीर के अंदर वसीय अम्लों का निर्माण हो चुका होता है तो उसके बाद में क्या प्रोसेस होती है। जैसे कि यदि हमने देखा कार्बोहाइड्रेट का, तो जैसे कार्बोहाइड्रेट का यदि हम करवाते हैं पाचन, कार्बोहाइड्रेट, कि जब कार्बोहाइड्रेट टूटता है तो कार्बोहाइड्रेट के टूटने से, यानी ग्लूकोज है कार्बोहाइड्रेट, तो ग्लूकोज को यदि हम तोड़ेंगे तो ग्लूकोज के तोड़ने से हमें मिलता है पायरुविक अम्ल, पायरुविक अम्ल। और पायरुविक अम्ल जो है वो आगे टूट करके बनाता है acetyl coenzyme A, acetyl coenzyme A. और इसके बीच के अंदर जो बनता है मैलोनिक अम्ल भी बनता है। यानी कि यदि हम लोग ग्लूकोज की अभिक्रिया, ग्लूकोज को डिहाइड्रोज करेंगे तो पायरुविक अम्ल बनेगा और इस प्रोसेस के दौरान हमें ऊर्जा की प्राप्ति होगी, ऊर्जा की प्राप्ति होगी। क्लियर? ये जो ऊर्जा है ये ऊर्जा हमें किसकी फॉर्म में मिलती है? एटीपी के रूप में मिलती है। आ गया समझ में? अब देखिए कि हमारे पास वसा अम्लों के, यानी हमारे पास जो फैटी अम्ल है, फैटी एसिड है, वसा अम्लों का जब हम ऑक्सीकरण करवाते हैं तो उस ऑक्सीकरण के दौरान हमें कुछ मध्यस्थ प्रोडक्ट भी प्राप्त होते हैं। उन मध्यस्थ प्रोडक्ट कहां पर स्टोर हो जाते हैं? वो जो मध्यस्थ प्रोडक्ट हैं, जैसे कि हमारे पास यदि मैं बात करूं तो हमारे पास एसिटाइल कोएंजाइम ए मिलता है और यही एसिटाइल कोएंजाइम ए जो है वो आगे चल चल करके और हमें ऊर्जा प्रदान करता है। लेकिन इसके बीच के अंदर भी, भी हमें जैसे डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट है, क्लियर, ये मिल जाता है, ग्लिसरल्डिहाइड मिल जाता है, ग्लिस-, डाईग्लिसरल्डिहाइड मिलता है, ट्राईग्लिसरल्डिहाइड मिलता है, ये सारी चीजें हमें मिलती है। तो हम बात करते हैं कि सबसे पहले कि हमारे पास में जो वसा अम्ल है उनके ऑक्सीकरण से जो हमें मध्यस्थ पदार्थ मिलते हैं वो मध्यस्थ पदार्थ हमारे पास ऊतकों तथा मांसपेशियों में जाकर के क्या हो जाते हैं, संग्रहित हो जाते हैं। तो हम इसकी प्रोसेस देखते हैं, कीटोसिस की प्रोसेस, कि कीटोसिस होता क्या है।
कीटोसिस। देखिए इसके अंदर ये प्रोसेस है कि वसा अम्लों के, वसा अम्लों के ऑक्सीकरण के, ऑक्सीकरण से प्राप्त मध्यस्थ पदार्थ, प्राप्त मध्यस्थ पदार्थ यानी मीडिएटर, ये मध्यस्थ पदार्थ जो है वो ऊतकों एवं मांसपेशियों में, मांसपेशियों में संग्रहित हो जाते हैं, संग्रहित हो जाते हैं, संग्रहित हो जाते हैं। और जिस समय हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है, यानी कि वसा अम्लों के ऑक्सीकरण से टूट करके और ये मध्यस्थ पदार्थ कहां मांसपेशी और ऊतकों में संग्रहित हो जाते हैं, तो हमें उस समय उस कंडीशन के अंदर कार्बोहाइड्रेट का जो उपापचयन है वो सर्वाधिक होता है, संग्रहित हो जाते हैं। तब कार्बोहाइड्रेट का, कार्बोहाइड्रेट का उपापचय अधिक होता है, अधिक होता है। इस कंडीशन के अंदर जब कार्बोहाइड्रेट का उपापचय होता है तो हमें पता है कि कितने एटीपी मिलते हैं हमें, 8 एटीपी हमें ऊर्जा के प्राप्त होते हैं। वहीं पर यदि मैं बात करूं कि कार्बोहाइड्रेट का जो है वो ऑक्सीजन के अनुपस्थिति के अंदर यदि हम इसका क्या करवाएं, अपघटन करवाएं, तो हमें सिर्फ और सिर्फ 2 एटीपी के अणु प्राप्त होते हैं। ठीक है, और इस समय जब कार्बोहाइड्रेट का उपापचय कम हो जाता है तो हमारी बॉडी के अंदर यानी उपापचय की क्षमता यदि कार्बोहाइड्रेट का डिहाइड्रेशन कम होने लग गया तो ऊर्जा के लिए वसा अम्ल जो है वो हमें क्या करने लग जाएंगे, ऊर्जा देना प्रारंभ हो जाएंगे। तो इसमें हम लिख सकते हैं कि जब कार्बोहाइड्रेट, जब कार्बोहाइड्रेट की उपापचय दर कम हो जाती है, कम हो जाती है तो वसा अम्लों की, वसा अम्लों की क्या हो जाती है, वसा अम्लों की उपापचय दर, बढ़ जाती है। वसा अम्लों की उपापचय दर बढ़ जाती है, जो शरीर को यानी बॉडी को बायोकेमिकल रिएक्शंस, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं हेतु, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं हेतु क्या प्रदान करती है, ऊर्जा प्रोवाइड करवाती है। अभिक्रियाओं हेतु ऊर्जा प्रदान करती है। और यही ऊर्जा जो है वो यानी वसा अम्लों के विघटन से, और वसा अम्लों का जब विघटन होगा, यानी हम क्रेब्स साइकिल की बात करें या फिर हम साइट्रिक अम्ल चक्र की बात करें, तो हमें यहां पर 30 एटीपी के अणु प्राप्त होते हैं। और वहीं पर फैटी अम्ल का जब हम लोग क्या करवाते हैं, ऑक्सीकरण करवाते हैं, तब भी हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। लेकिन ये वसा अम्लों का, ये जो वसा अम्ल है वो हमारी बॉडी के अंदर क्या हो जाते हैं, संग्रहित हो जाते हैं, यानी जमना स्टार्ट कर देते हैं। और ये जो वसा अम्ल है उस समय हमारे ऑक्सीकरण की प्रक्रिया स्टार्ट होती है जिस समय हमारे कार्बोहाइड्रेट के ऑक्सीकरण की दर कम हो जाती है, उस समय हमारे कौन सी अभी चालू होती है, वसा अम्लों का ऑक्सीकरण यानी उपापचयन की दर बढ़ जाती है। नोट करिए इसको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि ये कीटो, ये तो बात हुई ऊर्जा की। अब ये कीटोसिस क्या होता है? कीटोसिस का मतलब ये होता है कि जब हम लोग उपवास करते हैं तो उपवास के समय यदि हम लोग व्रत करते हैं, फास्ट करते हैं, तो उपवास के समय क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर जब हम अधिक वसा युक्त भोजन का क्या कर लेते हैं, सेवन कर लेते हैं, तो डायबिटीज के जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर कीटो बॉडीज का जमाव होना ज्यादा चालू हो जाता है और ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, कीटोसिस कहलाती है। तो लिखिए, उपवास के समय यानी फास्ट के समय, उपवास के समय अधिक वसा युक्त, अधिक वसा युक्त भोजन का, अधिक वसा युक्त भोजन का सेवन करने से किसमें होगा, डायबिटीज, यानी आपके पास में जो पेशेंट है, मधुमेह के जो रोगी है, उनमें डायबिटीज में कीटोबॉडीज का, कीटोबॉडीज क्या होते हैं? कीटोबॉडीज का मतलब होता है कि कीटोन के साथ में, जिसके पास में क्या हो, कीटोन उपस्थित हो, तो कीटोबॉडीज जो है वो अधिक मात्रा में क्या हो जाते हैं, हमारी बॉडी के अंदर एकत्रित हो जाते हैं। यानी सेवन करने से डायबिटीज में कीटोबॉडीज की अधिक मात्रा शरीर में एकत्रित हो जाती है, एकत्रित हो जाती है। यह प्रक्रिया, यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? कीटोसिस कहलाती है, कीटोसिस कहलाती है। अब जो हमारे पास में ये कीटोबॉडीज आया, या हम बात करें कीटोसिस की, तो ये जो कीटोबॉडीज है इसके अंदर तीन प्रकार के जो है वो कंपाउंड यानी यौगिक सम्मिलित होते हैं। पहला हो सकता है एसीटोन, दूसरा हो सकता है बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटिरिक एसिड और तीसरा हो सकता है एसीटो एसिटिक अम्ल। तो देखिए नेक्स्ट हमारे पास में है कि ये कीटोबॉडीज, कीटोबॉडीज बोल दीजिए, या हम बोल सकते हैं क्या, कीटोसिस। कीटोसिस तीन प्रकार के यौगिकों का, कंपाउंड्स का, यौगिकों का, तीन प्रकार के यौगिकों का सम्मिलित रूप होता है, सम्मिलित रूप होता है। पहला कौन सा है? पहला है आपके पास में एसीटोन, बी पोर्शन है आपके पास में beta hydroxy, beta hydroxy butyric अम्ल, और तीसरा आपके पास में कौन है? एसीटो एसिटिक अम्ल। तीन नंबर है एसीटो एसिटिक अम्ल। ठीक है, अब देखिए कि ये जो हमें मिला एसीटोन और बीटा हाइड्रोक्सी <coughs> सॉरी एसीटोन और बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटेरिक अम्ल जो मिला, ये दोनों हमें एसीटो एसिटिक अम्ल जो है उससे अपने को क्या हो सकता है, मिल सकता है। तो हम ये लिख सकते हैं कि एसीटोन तथा एसीटोन तथा बीटा हाइड्रोक्सी बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटेरिक अम्ल बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटेरिक अम्ल किससे प्राप्त होते हैं? एसिटो एसिटिक अम्ल से। किससे प्राप्त होते हैं? एसिटो एसिटिक अम्ल से प्राप्त होते हैं, या व्युत्पन्न मान सकते हैं एसिटो एसिटिक अम्ल से क्या हो सकते हैं भाई? प्राप्त हो सकते हैं, प्राप्त हो सकते हैं। क्लियर? तो यानी कि हमारे पास कीटो बॉडीज जो है वो कीटो बॉडीज उस समय हमारे शरीर में एकत्रित होना चालू हो जाता है जब हम उपवास के समय अधिक वसायुक्त भोजन का सेवन करते हैं, यानी डायबिटीज वाले मामले में, तो उस समय हमारी बॉडी में कीटो बॉडीज का जो है जमाव होना, एकत्रित कलेक्शन होना स्टार्ट हो जाता है। यह प्रक्रिया कीटोसिस कहलाती है। और कीटोसिस जो है वो यानी कीटो बॉडीज तीन प्रकार के यौगिकों का सम्मिलित रूप होता है। पहला है आपके पास में एसीटोन, दूसरा बीटा हाइड्रोक्सीब्यूटेरिक अम्ल और तीसरा है एसिटोएसिटिक अम्ल। अब इसमें एसीटोन तथा बीटा हाइड्रोक्सीब्यूटेरिक अम्ल जो है वो एसिटोएसिटिक अम्ल से ही प्राप्त हो सकते हैं। क्लियर करिए, नोट डाउन करिए। नेक्स्ट है हमारे पास, देखते हैं कि ये हमारे पास फॉर्मूले क्या क्या हैं। तो देखिए C S three single bond C double bond O single bond C H two single bond C O O H, ये फॉर्मूला किसका है? एसिटो एसिटिक अम्ल का, एसिटो एसिटिक अम्ल का। अब इससे हमें क्या चाहिए? एक तो हमें चाहिए कि भैया एसीटोन, तो ये एसीटोन बन सकता है C S three single bond C double bond O single bond C H three, और प्लस क्या निकल सकता है? C O two gas. Clear है? यानी यहां से सी ओ टू गैस क्या हो जाएगी? रिमूव हो जाएगी। नेक्स्ट आपके पास में क्या हो सकता है? इसको कहते हैं हम लोग एसीटोन। नेक्स्ट आपके पास यदि एसिटो एसिटिक एसिटिक अम्ल है, इससे हमें क्या, इसका यदि मैं क्या करवा दूं, हाइड्रोजनीकरण करवा दूं, या मैं इस हाइड्रोजनीकरण, हाइड्रोलाइसिस करवा, हाइड्रोजनीकरण करवा दूं, तो क्या मिलेगा? C S three single bond C H single bond O H single bond C H two single bond C O O H. ये अल्फा कार्बन, ये बीटा कार्बन, तो बन गया बीटा हाइड्रोक्सी, क्योंकि जब भी हमारे पास एल्कोहल समूह सब्स्टिट्यूएंट यानी प्रतिस्थापक के रूप में प्रेजेंट होता है, if the alcohol group present in as a substituent then we call hydroxy, हम उसको हाइड्रोक्सी कहते हैं। सिंगल बॉन्ड 1 2 3 एंड 4, 4 को कहते हैं ब्यूटेन, तो ये हो गया ब्यूटेरिक एसिड, ओइक एसिड बोलते हैं ना, तो ब्यूटेरिक अम्ल। इसका मतलब कि एसिटो एसिटिक अम्ल जो है उससे हमें क्या मिल सकता है, एसीटोन भी प्राप्त हो सकता है। और दूसरा एसिटो एसिटिक जो है इसका हाइड्रोजनीकरण करवाने से हमें बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटेरिक अम्ल भी प्राप्त होता है। ठीक है, ये हमारी है केमिकल अभिक्रिया। नेक्स्ट है कि यकृत जो है यानी हमारा जो लीवर है, यकृत है, उसके अंदर हमारे पास डी एसाइलेज एंजाइम होता है। कौन सा एंजाइम होता है? डी एसाइलेज। ये डी एसाइलेज एंजाइम जो है वो हमारे पास में एसिटो एसिटाइल को एंजाइम ए को किसमें बदल देता है? एसिटो एसिटिक अम्ल में बदल देता है। और ये जो है वो एक परमानेंट प्रक्रिया है, यानी कि हम कह सकते हैं कि यकृत में उपस्थित, यकृत में उपस्थित डीएसाइलेज एंजाइम, डीएसाइलेज एंजाइम एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए को एसिटो एसिटिक अम्ल, एसिटो एसिटिक, एसिटो एसिटिक अम्ल में परिवर्तित कर देता है, परिवर्तित कर, कर देता है। अब एक बार यदि हमारे पास ये प्रोसेस हो गई तो यकृत के अंदर उसे पुनः एक्टिवेट करने वाले कोई एंजाइम नहीं होते हैं जो कि इस एसिटिक अम्ल को किस में बदल दे, वापस एसिटाइल कोएंजाइम ए में बदल दे। तो हमारे पास क्या है, C S three single bond C double bond O single bond C H two C O S C O A. ये जो है कौन सा एंजाइम है, डीएसाइलेज एंजाइम, डीएसाइलेज एंजाइम। ये डीएसाइलेज एंजाइम जो है वो हमारे क्या बनाता है, C S three C double bond O single bond C H two C O O H, aceto acetic अम्ल, कीटो आ गया ना, ये रहा कीटो, एसिटो एसिटिक अम्ल, और ये है आपके पास में एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए। क्लियर? तो ये जो है वो डी एसाइलेज एंजाइम जो है वो एक बार कोएंजाइम ए को किसमें बदल देता है, एसिटिक अम्ल में बदल देता है, लेकिन पुनः ये जो है एसिटो एसिटिक अम्ल जो है वो पुनः एसिटाइल कोएंजाइम ए में नहीं बदलता, नहीं बदल पाता, इसलिए यहां से एसिटो एसिटिक अम्ल जो है इसको कहां ट्रांसफर कर दिया जाता है, इसको ट्रांसफर कर दिया जाता है ऊतकों एवं मांसपेशियों के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, लिखिए तब तक। हो गया। नेक्स्ट देखिए, अब देखिए मैंने आपको बताया कि ये चीज जो है वो हमारे पास में डी एसाइलेज एंजाइम जो है वो यकृत में उपस्थित होता है, यानी कि ये एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए से एसिटो एसिटिक एसिड बना सकता है, परंतु पुनः क्या नहीं होता, एसिटो एसिटिक अम्ल से कोएंजाइम ए नहीं बन पाता। तो यहां नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास, यकृत में एक बार एसिटो एसिटिक अम्ल, एसिटो एसिटिक अम्ल का निर्माण, एक बार एसिटो एसिटिक अम्ल का निर्माण होने के पश्चात, निर्माण होने के पश्चात पुनः, पुनः एसिटो एसिटाइल, पुनः एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए का निर्माण नहीं होता है, नहीं होता है, क्योंकि यकृत में एक्टिवेट, एक्टिवेटिंग एंजाइम अनुपस्थित होता है, एक्टिवेटिंग एंजाइम अनुपस्थित होता है। इसलिए यहां से ये एसिटो एसिटिक अम्ल जो है वो कहां ट्रांसफर कर दिया जाता है, ऊतकों एवं मांसपेशियों को ट्रांसफर कर दिया जाता है। अतः यकृत से यह एसिटो एसिटिक अम्ल, एसिटो एसिटिक अम्ल। अतः यकृत से यह एसिटो एसिटिक अम्ल ऊतकों तथा ऊतकों तथा मांसपेशियों को ट्रांसफर कर दिया जाता है, ट्रांसफर कर दिया जाता है, जहां यह पुनः एसिटो एसिटाइल पुनः एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए में, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए में बदल जाता है, बदल जाता है। क्लियर? देखिए ये है हमारे पास में एसिटो एसिटिक अम्ल और ये रिएक्शन करता है सक्सीनाइल कोएंजाइम ए के साथ, सक्सीनाइल कोएंजाइम ए, और ये क्या बना देता है, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए, और साथ में बन जाता है आपके पास सक्सिनिक अम्ल, सक्सिनिक अम्ल। इस प्रकार से हमारे पास यकृत में बनने वाला एसिटो एसिटिक अम्ल पुनः किस में बदल जाता है, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए के अंदर बदल जाता है। ये प्रक्रिया होती है हमारे पास में मांसपेशियों के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास में वो देखते हैं कि हमारे पास डीकार्बोक्सिलेशन से क्या होता है, किससे होता है, डीकार्बोक्सिलेशन से क्या होता है, ये नोट करिए, उसके बाद लिखते हैं फटाफट। अब हमारे पास क्या मिला कि हमें एसीटोन मिला, क्या मिला, एसीटोन। एसीटोन जो कि एसिटो एसिटिक अम्ल के डीकार्बोक्सिलेशन, डीकार्बोक्सिलेशन डीकार्बोक्सिलेशन से प्राप्त होता है, डीकार्बोक्सिलेशन से प्राप्त होता है। ये एसीटोन जो है वो हमें क्या बना सकता है, एसिटिक अम्ल भी, भी बना सकता है और हमारे पास में आगे क्या बना सकता है, फॉर्मिक अम्ल भी हमें दे सकता है। ठीक है, तो देखिए एसीटोन जो की एसिटो एसिटिक अम्ल के डीकार्बोक्सिलेशन से प्राप्त होता है, यह किसमें आगे ऑक्सीकृत हो सकता है, यह आगे ऑक्सीकृत होकर, ऑक्सीकृत होकर क्या बना सकता है, एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल या फॉर्मिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल में बदल सकता है, फॉर्मिक अम्ल में बदल सकता है। ये आपके पास फॉर्मूला है C S three single bond C double bond O single bond C S three. एक तो आपके पास ये बनता है। नेक्स्ट डीकार्बोक्सिलेशन से C S three single bond C H O H single bond C H two single bond C O O H ये मिलता है। और नेक्स्ट आपके पास क्या बन सकता है, C S three single bond C H O H C O O H, ये आपको क्या हो सकता है, ये अपने को मिल सकता है। लेकिन हमें ये गड़बड़ कर दिया, C double bond O single bond C O O H. दूसरा क्या हो सकता है, ये किसमें बदल सकता है, C S three single bond C double bond O single bond C S three, या ये बदल सकता है, sorry C S three C double bond O single bond O single bond H plus बन सकता है H single bond C double bond O single bond O single bond H. ये आपके पास में कौन आया, बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटेरिक अम्ल। ये कौन आया आपके पास, एसिटिक अम्ल। ये है आपके पास में फॉर्मिक अम्ल, और ये आपके पास में है मैलोनिक अम्ल। ये लीजिए साहब, ये आपके पास में हुई हमारे पास रिएक्शन, और ये आपके पास है ही एसीटोन, यानी एसीटोन जो है वो ऑक्सीकृत होकर के और क्या बना सकता है, एसिटिक अम्ल भी बना सकता है, फॉर्मिक अम्ल भी बना सकता है। और ये हमें पता है ये हमें किससे मिलता है, ये मिलता है एसिटो एसिटिक एस्टर से हमें प्राप्त होता है।
नेक्स्ट है हमारे पास में कि हमारे पास में जो मांसपेशियां है, क्लियर, तो वो मांसपेशियां है या फिर मैं बात करूं उत्तकों की, मांसपेशियों तथा उत्तकों में, तथा उत्तकों में कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है? हमारे पास में एक्टिवेटिंग एंजाइम, एंजाइम उपस्थित होता है। मांसपेशियों तथा उत्तकों में एक्टिवेटिंग, जो एक्टिवेट कर सके एंजाइम उपस्थित होता है, उपस्थित होता है, जो कि एसिटो एसिटिक अम्ल, एसिटो एसिटिक अम्ल को पुनः एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए में बदल देता है, बदल देता है। आता है एसिटिक, एसिटो एसिटिक अम्ल मांसपेशियों में क्या नहीं होता है, संग्रहित नहीं होता है। आता है एसिटो एसिटिक अम्ल, और ये संग्रहित किसमें होता है, यकृत में। यकृत से कहां ट्रांसफर हो जाता है, हमारे पास मांसपेशियों तथा ऊतकों में ट्रांसफर हो जाता है। अतः एसिटो एसिटिक अम्ल यहां संग्रहित, यहां संग्रहित नहीं होता है। नेक्स्ट हमारे पास वो है कि हमारे पास रक्त में तथा हमारे मूत्र में जो है वो कीटोबॉडीज की कुछ मिलीग्राम मात्रा जो है वो क्या होती है, एकत्रित होती है, या फिर क्या हम कह सकते हैं कि बनती है। तो ये जो बनती है उसमें से कुछ मात्रा जो है, कुछ मिलीग्राम मात्रा है वो पर डे जो है वो हमारे पास से क्या होती है, रिलीज हो जाती है। यानी हम एक दिन में कम से कम एक ग्राम की दर से हम लोग जो है कीटोबॉडीज को वापस क्या कर देते हैं, बाहर की तरफ निकाल देते हैं। तो ये नोट करिए। नेक्स्ट दो पॉइंट और है। तो रक्त में एवं मूत्र में कुछ मिलीग्राम मात्रा, कुछ मिलीग्राम मात्रा कीटोबॉडीज की, उपस्थित होती है, कीटोबॉडीज की उपस्थित होती है, जो कि प्रतिदिन एक ग्राम की दर दर से उत्सर्जित होती रहती है, उत्सर्जित होती रहती है। और जो डायबिटीज का पेशेंट होता है उसके मूत्र में 120 मिलीग्राम की जो मात्रा है वो पर डे जो है वो कीटोबॉडीज का क्या किया जाता है, इसका निष्कासन किया जाता है। यानी ग्राम में 120 ग्राम पर डे हमारे बॉडी से निकलता रहता है। और जबकि यहीं पर मैं बात करूं तो उपवास के समय 5 से 10 ग्राम तक जो है ये कीटोबॉडीज हमारी बॉडी के द्वारा उत्सर्जित कर दी जाती है। तो हम कह सकते हैं कि जितना हमारी बॉडी के अंदर ये बना है, ठीक है, जितना हमें बना है, यानी हम कह सकते हैं प्रतिदिन जितना कीटोबॉडीज का कीटोबॉडीज का हमारे शरीर में निर्माण होता है उतना पुनः पेरिफेरल ऊतकों द्वारा पेरिफेरल ऊतकों द्वारा काम में ले लिया जाता है, काम में ले लिया जाता है। क्लियर है यहां तक? चलिए आगे देखते हैं। अगला है हमारे पास वो है कि डायबिटीज का पेशेंट, डायबिटीज से प्रभावित व्यक्ति प्रभावित व्यक्ति प्रतिदिन प्रतिदिन 120 ग्राम कीटोबॉडीज का 120 ग्राम कीटोबॉडीज का उत्सर्जन करता है। जबकि यदि मैं वहीं पर बात करूं आपके पास में कि एक नॉर्मल व्यक्ति है वो प्रतिदिन कितने ग्राम करता है, एक ग्राम की दर से उत्सर्जित करता है। जबकि उपवास के समय जो है हम अधिक वसायुक्त भोजन खा लेते हैं, उपवास के समय उपवास के समय व्यक्ति 5 से 10 ग्राम कीटोबॉडीज का कीटो बॉडीज का उत्सर्जन करता है, बॉडीज का उत्सर्जन करता है। मतलब कि जितना आप वसा युक्त भोजन का सेवन करेंगे उतना ही कीटो बॉडीज जो है वो हम लोग उत्सर्जित करेंगे। एक नॉर्मल व्यक्ति जो कि एकदम नॉर्मल खाना खाता है वो एक दिन में एक ग्राम करता है, ठीक है। लेकिन जब भी हम उपवास के समय भोजन खाते हैं उसमें अधिक वसा युक्त भोजन का सेवन कर जाते हैं और जिस वजह से हम पांच से दस ग्राम करते हैं, जबकि वहीं पर डायबिटीज का जो व्यक्ति है वो कितना ग्राम करता है, वो भैया हमारे पास में एक सौ बीस ग्राम जो है वो उत्सर्जित करता है। क्लियर? तो ये हमारा जो चैप्टर है वो आज यहाँ कंप्लीट होता है वसीय अम्लों का। नेक्स्ट जो है वो हम नए चैप्टर के साथ वापस आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।